हमारे chapter का नाम है residential status पहले इसको हम ध्यान से समझेंगे कि residential status क्या है उसके बाद इसके अंदर करेंगे हाला कि इसके अंदर जो सबसे main है वो section number 6 से related है अब सबसे पहले residential की हम बात करते हैं तो अगर मैं residential की बात करूँ तो इंडिया अब मैं simple बात करूँ ना residential का मतलब होता है रहना residential का मतलब है रहना थोड़ा thickness बढ़ा देते हैं समझेगा समझेगा residential का मतलब रहना और status का मतलब होता है कि उस जगह का status बोड पे ध्यान दीजिये बोड पे residential का मतलब रहना और status का मतलब क्या है पहले हम इस points को अच्छे से समझेगे chapter को फिर हम देखेंगे अब मान लेते हैं कि हम इंडिया की बात करें अगर तो कुछ वेक्ति ऐसे हैं जो इंडिया के अंदर रह रह रहे हैं और कुछ वेक्ति income tax तो income tax में government का motive या मुद्दा क्या होगा बताओ कि हम किस वेक्ति से टेक्स लेना चाहिए किस से नहीं लेना चाहिए अब मान लो एक वेक्ति पर्मानेंटली बाहार रह रह रहे हैं इंडियान गवर्मेंट बोले कि भाई तुम भी हमें tax दो तो क्या ऐसा possible है अगर मान ल यानि इंडियन गवर्मेंट उन्हीं वेक्ति से ही टेक्स वसूल सकता है जो इंडिया के अंदर है अब लेकिन जो वाइडन एक दिन के लिए इंडिया तीन चार दिन के लिए टूर पर आते हैं जैसे वो टूर पर आए इंडिया के अंदर तो ऐसा थोड़ी income tax department पकड़ ल सेहलेना होगा और उसके भी कुछ सर्ते होंगी तभी होंगा ऐसे नहीं कि आप इंडिया में आ गया बाहर का कोई वेक्ति इंडिया में आ गया या कोई वेक्ति में से देखा होगा दस-दस साल के लिए इंडिया से बाहर चले जाते हैं जिसकों बोलते हैं nri non-indian resident है बहत स लगता तो मैं status की बात कर रहा हूं status मतलब कब आपको text देना है कब आपको text paid करना है ये तो एक तो ये जानेंगे इसके अंदर residential मतलब आप इंडिया में हो तो कितने दिन के लिए जब आप इंडिया के अंदर रहोगे तब हम आपसे text वसूलेंगे तो उसे क्या बोला गया residential status यानि भारत के अंदर आप हो तो इसका मतलब ये नहीं आपसे text लिया जागा है कुछ शर्ते हैं कुछ नियम है वो नियम फुल्फिल करोगे तब आपको text देना पड़ेगा दूसरी बात ऐसा एक question exam में आता है और वैसे भी मैं बताऊं आप Indian citizen Indian citizen कब होता है अब देखा बहुत सारा cases चल रहा है कि भाई कोई बाहर के वेक्ति इंडिया में आके citizenship ले रहे हैं तो वो क्या कर रहे है जैसा ही आपका यहां पर UID यूनिक identification number या फिर आप कहलो आधार card आपका बन गया आप हो गया resident Indian Indian citizenship मिल गई जैसे बाहर देशों में आपको वहां के citizen होने के isine card ऐसे इंडिया के अंदर अधार card कवा हो अधार Claire जैसे ही आपका अधार अधार काड मतलब हम आपसे इंडियन सिढिजन क्या पता आपने अधार काड बनाया और पांच साल में आप तो एक साल से कम बच्चे का यह बन चाता अधार का आप इस इधार कड बनाया पर्माव येश से पर्मावनेटली चल गए तो इसका मतलब क्या ये हो सकता है कि हम आप से टेक्स लेंगे आप permanently USA में हो नहीं क्या आप Indian citizen नहीं हो क्या एक व्थी है कंट्री में citizen हो सकता है ऐसा नहीं है कितनी कंट्री में हो सकता है different different country में जैसे की बीच् NEWS आये था अक्षे कुमार को केनेडा का citizenship मिल िर्टे के मिल चुका है तो वहाँ पैसे कमा रहे हो नहीं हो सकता ना तो दो तीन बाते समझना आप यानि टेक्स देने के लिए कुछ न कुछ तो रूल बनाया है गौवर्मेंट ने और रेजिडेंशल स्टेटस हर एक व्यक्ति का अलग-अलग निकाला जाएगा हर एक परसन का अलग-अलग निकाल जाएगा जिसके अंदर हम इस चप्टर में सीखेंगे यानि सिंपल सी बात है सर एक वर्ड में एक लाइन में इस चप्टर का अगर नाम को मैं explain करूं तो इस चप्टर के अंदर आपको सिखाया जाएगा कि आप इंडिया में टेक्स देने के लिए लाइबल हो या फिर नह या के बाहर का है उससे लेना देना नहीं है आप इंडियन सिटीजन हो या फिर नहीं हो उससे कोई फरक नहीं पड़ता only and only one thing कि आपका स्टेटस क्या है उस पे डिपेंड करेगा इतनी बाते मैंने बताई आपको एक सिंपल सा मैं कोशन पूछता हूं क्योंकि चैप्टर थोड़ा सा इंट्रस्टिंग है तो दीरे दीरे चलेंगे कोई दिक्कत नहीं है मैं एक कोशन आप से पूछूं अगर बहुत सिंपल सी बात है आप बताईएगा अरे एक सेकेंट शायद बुचायर नहीं है आप लोगी क्लास सवा तीन बजे है आप लेट आयो सवा साथ बजे अच्छा अच्छा सब्सक्राइगा अभी करेंगे दुबारा करेंगे रुक जाओ कुछ हैरर है शायद अच्छा अच्छार अच्छाझ से थाखब मैं दुबारा बता देता हूं सारी चीज़े क्योंकि वहाँ थोड़ा सा एरर आ गया था वोई सारी आप सभी को एक बार चेक करिएगा वोई सारी डिसकनेक्ट हो गया था थोड़ा मैं स्टार्टिंग से कराऊँगा किसी का कुछ भी नहीं रहने वाला हाँ या नामे फटाफट से बता दिए वोईस आ रही है आपकी यह सर आब आ रही है ठीक है मैं स्टार्टिंग से बताता हूं जिसका जो रहे गया नहीं रहेगा मैं बिल्कुल स्टार्टिंग से बता रहा हूं सर हमारे चेप्टर का नाम क्या है residential status यह income text में section number 6 के अंदर आता है maximum cases है इस chapter में वैसे तो section काफी है लेकिन सबसे important होता है हमारा residential status residential की बात मैं करूँ तो residential का मतलब होता है रहना सर यहाँ पे residential का मतलब English का Hindi meaning मैंने बताया रहना लेकिन यहाँ पे residential का मतलब है कि आपको residential तभी दिया जाएगा जब आपको क्या paid करना हो tax paid करना हो government को तो आपका status पहले check होगा उसके बाद दिया जाएगा status का मतलब आपको tax या तो tax आपको देना हो सकता है या नहीं देना हो सकता है तो अगर आपको tax नहीं देना तो non resident आ जाओगे आप अगर आपको tax देना है तो आप resident में आ जाओगे तो status का मतलब यह है या तो आपको देना पड़ेगा tax या नहीं देना पड़ेगा मैंने बहुत simple सा मैं अगर example लूँ तो इंडिया के अंदर अगर मैं बात करूँ इंडिया के अंदर आप इंडिया के अंदर अगर रह रहे हो तो इसका मतलब यह नहीं कि आपको text देना पड़ेगा आपके respective of income क्या है ऐसा भी हो सकता है कि इंडिया के अंदर कोई foreigner इंडिया के अंदर 10 दिनों के लिए आ जाएं तो क्या उसको text देना पड़ेगा यह सीखेंगे इस chapter के अंदर हो सकता है कि इंडिया का person कभी बाहर चले गया foreign घूमने के लिए इंडिया में था ही नहीं तो क्या उसको text देना पड़ेगा यह देखेंगे इसके अंदर हो सकता है को इंडिया के बाहर आप जाओगे न तो citizen का मतलब होता है बहुत सिंपल सी बात है वहां का green card मिल जाता है आपको तो उसे क्या बोलते है वहां का resident बोल दिया जाता है वहां का नागरिकता प्राप्त हो गया उसे बोला जाता है citizen भारत के अंदर अगर आपको citizen ले citizen अधहार कार्ट के लिए जरूरी नहीं होता या फिर इंडिया कहीं कर सिटीजन सिप लेने के लिए ऐसा जरूरी बिल्कुल भी नहीं होता कि वहां आपको बॉन होना है वहां आपको जनम लेने का कोई अवश्चक्ता ऐसा नहीं है कई लोग ऐसे होते हैं जैसे कि मैं for example लू में सामें Scientist ने नाम सुना होगा आपने कलपना चावला का अगर नहीं सुना आपने कलपना चावला का ना तो कलपना चावला इंडिया में रहती नहीं है लेकिन वह इंडियन सिटीजन के अंदर आएगा क्योंकि यहां पर भी और उसे यूएस का भी पर्मानेंट citizenship मिल गया है तो इसका मतलब सर citizenship की बात करें तो एक व्यक्ति के different different हर एक country में citizenship होना possible है लेकिन residential status हर एक country में होना possible नहीं है क्योंकि व्यक्ति एक ही country में text देगा या तो वो Canada में text देदे या इंडिया में देदे अगर दोनों जगा text देदेगा तो उसके पास बचेगा ही नहीं कुछ वैसे भी ठीक है ना तो simple एक line में इस सब्द को अगर हम खतम करें के एक word में खतम करें तो residential status वाले chapter में क्या सीखेंगे कौन व्यक्ति इंडिया में text देने के लिए लाइबल है text कितना देगा वो तो बाद में सीखेंगे पहले ये तो पता कर लो कि टेक्स देने के लिए तुम लाइबल हो भी या फिर नहीं हो तो पहली बात आपको अगर इंडिया के अंदर टेक्स देना है तो सबसे पहले एक कोशन मैं पूछता हूँ क्या इंडियान सिटीजन टेक्स जो होता है इंकम टेक्स एक कोशन आता है बहुत सिंपल सा कोशन है इंकम टेक्स डिपेंड और रेजिडेंशल स्टेटस मैं रफली रिख रहा हूँ इस सरीके से कोशन है मैं दिखाऊंगा भी पढ़ाऊंगा भी कोशन क्या कहता है सर इंकम टेक्स के अंदर पेपर में पूछते हैं सवाल एक्जामनर बताइए कि इंकम टेक्स उसके रेजिडेंशल स्टेटस पर डिपेंड होता है ना कि उसके सिटिजन शिप पर टेक्स दो मैंने धेरो एक्जामपल दे दिये आपको कल्पना चाबला इंडिया की वह टेक्स नहीं देती इसके साथ साथ और भी ऐसे इंडिया के हैं जैसे कि आपने अगर वर्ल्ड रिचस परसन में देखा होगा तो एक हमारे इंडिया के बाहर यूकी में रहते हैं लक् सारे वेक्ति आपके नोन में भी होंगे जो कि यहां से तो चल ही गया अब वह तो उसका रेजिदेंशल स्टेटस इंडिया में हो जाएगा तो फिर हम उससे टेक्स लेंगे चाहें तुम कहीं भी रह रहे है उससे मतलब नहीं है तो सर कब होगा कोई वैक्ति रेजिदेंश स्टेट пс सिनडिया का कोई तो होगा यह का पहीं पैमना होगा बिलकुल होगा तो क्या होगा वह देखेंगे हम सबसे पहले हम रेस्टेंशल स्टेट असकी बात करें तो सटेट सर्ट हर एक निकाला जाता है कितने वेक्ति होते हैं टोटल साथ एटिवीजुल का लग निकलता है कंपनी का लग निकलता है।। इन सबके अलग लग निकाल ने किनम फिर हमारे के इंदर सिर्फ तीन है मैं तो एक ही है। इन्डिवीजुल का पूछा जाय गा है मैंनेि मैं बोला था कि competitive पूछा जाएगा दूसरा कंपनी या पार्टनर्शिप या फिर हुएफ के बारे में आएगा थोड़ा थोड़ा से वो मैं बता दूँगा उसमें कोई दिक्कत नहीं है पहले इंडिवीजुल का सीखने आपने बहुत अच्छे से तो सर इंकम टेक्स के अंदर इंडिवीजुल का रेजिदेंचल स्टेटस होने के लिए आपको दो बातों का ख्याल रखना पड़ता है किन किन दो बातों का ख्याल रखना होगा ध्यान से दिखिएगा अगर आप इंडिया में टेक्स अगर आप इंकम टेक्स के अकॉर्डिंग टेक्स देंगे ना तो या तो आप रेजिडेंट होंगे या फिर आप रेजिडेंट नहीं होंगे दो ही बात हो सकती है ना या तो आप resident है या फिर resident नहीं है दो चीज़े हैं पहली बात यह ध्यान रखेगा यानि सर हम या तो resident होंगे या फिर क्या हो जाएंगे हम नोन रेजिडेंट आप नोन रेजिडेंट को सिंपल सब्दों में समधो कि आप हिंदुस्तान के नागरीक ही नहीं हो आप अंग्रेज हो यह समझो अपने आपको रेजिडेंट के मतलब आप अंग्रेज क्यों ना हो लेकिन इंकम टेक्स डिपार्टमेंट बोलेगा कोई फरक नहीं पड़ता आप हिंदुस्तानी ही मानेंगे हम आपको तो नोन रेजिडेंट सबसे पहले बात करते हैं अगर आप रेजिडेंट हो तो नोन रेजिडेंट नहीं होगे तो सर रेजिडेंट होने के लिए सरकार ने दो कंडिशन बनाये हैं उस दो कंडिशन में से कोई भी एक कंडिशन अगर आपने फुल्फिल कर दिया तो आप बच नहीं सकते, फिर सरकार के दाइरे में आ जाओगे, दो कंडिशन बोला है, चेक कर लो इसका, इंकम टेक्स डिपार्टमेंट को बोला गया, इंकम टेक्स डिपार्टमेंट, आपको एक काम करना है, इस वेक्ति का कोई भी वेक्ति का टेक्स निकालने से पहले यह दो बाते जान लेना सबसे पहले रेजिदेंशल स्टेटस जो हम निकालेंगे किस साल का निकालेंगे जिस साल पैसे को वो कमाएगा उसी साल का निकाला जाएगा जिस साल पैसे को अंड करेगा और जिस साल पैस पर सन पर सन फस स्टेड इंडिया अध्या लेस्ट वाने टीज़ ए्ट्टेड़ दिस ओने टीज़ एटीज़ दीज़ in previous year previous year को थोड़ा short form में लिख दिया हमेने PY अगर आप भारत के अंदर 182 दिन रुख जाओगे तो हम बोलेंगे आप resident हो यानि जो बाइडन भी भारत के अंदर अगर गलती से रुख गया 180 दिन तो इंडियन गवर्मेंट उसे छोड़ने वाली नहीं है उसकी सारी income के क्या करेंगे tax ले लेंगे 182 days in previous year यानि जिस साल के लिए tax निकाल रहे हैं माल लेते हैं पुतिन आ गया इंडिया में war हो रहा है वहाँ पे इंडिया में आके रहे गया अगर वो 122 दिन इंडिया के अंदर रह लेता है आके तो इंडिया इंकम टेक्स डिपार्टमेंट वो ले कि पुतिन साब जितनी भी प्रपर्टी है अब उसके उपर आप क्या करो टेक्स इंडिया में भरना पड़ेगा यानी आपका स्टेटस क्या हो जाएगा resident माना जाएगा और resident जैसे होगे तो आपके उपर इंडिया के सारे कानून अपलाई होने चालू हो जाएगे मान लेते हैं इलोन मस्क आ जाए इंडिया में तेसला का फर्म लगाने के लिए और वो यहां पर इंडिया के अंदर रुख जाता है और वो काम में इतना विजी हो गया कि 190 दिन रह गया फर्स जाएगा फिर इंडिया में फिर जितने भी पैसे कमा रहा है उस सभी पर उसको ट तो क्या उससे टेक्स लेंगे अगर आपकी कमाई है तभी टेक्स लेंगे नहीं लेंगे नहीं है कमाई तो हम लेंगे ही नहीं हम तो यह कह रहे हैं कि हम टेक्स की बात नहीं कह रहे हैं आप गवर्मेंट आपको टेक्स लेने के लिए देख सकती है नहीं देख सकती 182 डेस अब government ने बोला भीया ये 182 days government को लगा कि जब 182 days का rule बना रही थी तो government को लगा यार हमने ज़्यादा वक्त बोल दिया इनको कुछ वेक्ति आते हैं 100 दिन रुखते फिर भाग जाते है tax की डर से फिर 100 दिन रुखते फिर भाग जाते है बहार ऐसा कर सकते हैं न वो एक साल में आये 100 दिन में सारा अपना काम बनाया निपटाया और चलेगे बाहर इंडिया में tax से क्या हो रहे थे बच रहे थे government ने बोला रुख जाओ ऐसे वेक्ति के लिए एक और rule लेके आएंगे बोला कि अगर कोई ऐसा वेक्ति है जो ऐसा काम कर रहा है तो हम चेक करेंगे उस case के अंदर ये इसको बोला जाता है पता है क्या basic condition मैंने लिखा नहीं मैं बता देता हूँ इसको बोला जाता है सर basic condition basic condition इसे बोलते हैं हम basic condition और सर ये कौन सा basic condition number बताया मैंने 1 basic condition क्या है 1 याद रखने में आसानी होगी basic condition number 1 है section 6 के according दूसरा बोला basic condition number 2 basic condition number 2 basic condition number 2 में क्या बताया होगा सरकार ने क्योंकि कुछ rule तो कुछ strict बनने थे यहाँ पे तो basic condition number 2 में बोला कि अगर कोई भी if person stay in India 60 days in previous year यानि बोला गया अगर कोई वेक्ती 60 दिनों के लिए भारत में रुकता है अगर इससे बच गया तो दूसरा चेक करेंगे कोई वेक्ती 60 दिनों के लिए भारत में रुकता है कब previous year में और पिछले सालों में पिछले सर ये condition लगेगा उसके उपर क्योंकि वो बार-बार government को धोखा दे रहा था तो अगर इस condition से बच गया हम उसके उपर दूसरा अपलाई करेंगे क्या अपलाई करेंगे सर 60 दिन अगर तुम आ गए इंडिया में चलो 182 डेज नहीं आए 90 दिन आए चलो 90 दिन देख लिया 90 दिन आपके current year में चेक करेंगे फिर हम चेक करेंगे पिछले सालों की अगर पिछले 4 सालों के अंदर अगर आप 365 दिन आ रहे हो इंडिया में कितने? 365 दिन और ये दोनों बाते अगर complete होता है बीच में देखो मैंने क्या लगाया है एंड एंड का मतलब होता है दोनों अगर इन दोनों बातों को एक साथ complete कर रहे हो तब भी आपका status क्या होगा? resident होगा अगर इन दोनों में से आपने कोई भी एक ये नहीं कि ये भी करोगे और ये भी करोगे इन दोनों में से कोई भी एक आप complete करोगे तब भी आपको क्या बोला जाएगा? resident बोला जाएगा अगर इन दोनों में से कोई भी नहीं करते अगर इन दोनों में से कोई भी नहीं करते आप if basic condition one or two not satisfied अगर आपने basic condition satisfied नहीं किया कोई भी इन दोनों में से 1 और 2 तो आप क्या माने जाओगे आप अजाद हो text implement से सरकार आपको हाथ भी नहीं लगा सकता text के point of view से तो अभी बहुत से simple से definition क्या बता है सर अगर आपके उपर इंडिया के अंदर चाहे कोई भी हो आपका citizenship से मतलब नहीं है हमें हमें क्या मतलब है आपके status से status देखेंगा अगर 180 दिन आप इंडिया में रह रहे हो पैसे कमाए तो text देना पड़ेगा आपको क्या बोल दिया मैंने आप हो resident अगर इससे बच गया तो government ने दूसरा rule लगाया सर दूसरा rule क्या लगाया कि अगर person stay करता है इंडिया के अंदर 60 days और 365 day last four year के अंदर दोनों एक साथ तब भी आप क्या माना जाओगे resident एक एक्जामपल लेता हूं आप देखो simple सी बात है मान लेते है ricky pointing पता कौन है यह जो match देखते हैं उनको पता है सबसे ज्यादा world cup यह लेगिया है ricky pointing तो ricky pointing है मान लेते हैं इंडिया में हर साल 100 दिन के लिए आता है पिछले 10 साल से यही चल रहा है इसका सौ दिन के लिए हर साल आ जाता है अब पूछा गया इसका resident status बताओ तो सर पहले हम चेक करेंगे कौन सा लगाए इस पर यह वाला यह इस साल के लिए निकालना यह हमारा current year है तो पहले चेक करते हैं क्या current year में 182 दिन है नहीं है चलो बच गया अब अभी नहीं बचेगा पहले दूसरा भी देखेंगे अब इसमें क्या बोलता है current year में कितने दिन 60, ये तो done कर गया, पिछले 4 सालों में कितने दिन, तो पिछला 4 साल ये है, क्या 365 दिन है पिछले 4 सालों में, है, 400 दिन हो गया न, 365 ही नहीं होना चीज़, उससे ज़्यादा होगा तो चलेगा, तो कम होंगे तो फिर ये बच जाता, मान लो, इस साल आता, सपोस करो, आपका दूसरे आंसर में देता हूँ, इस साल आता, 100 दिन के लिए, 100 दिन के लिए एक बार कर लेते हैं, और एक बार कर लेते हैं, 60-60 दिन आया है, ठीक है, इसके बाद नहीं है, पहले येलो वाले जो कर रख है, मैंने उसकी बात करते हैं, तो येलो वाले के हिसाब से ये वाला condition दोनों पूरी कर रहे है तो इसका येलो वाले के हिसाब से आपका जवाब होगा ये क्या है resident मैं r symbol डाल रहा हूं इसको क्या ये resident और red वाला जो मैंने लिखा है चलो यहां पर तो आ गया इसके अंदर लेकिन पिछले चार सालों में कित current year वाला नहीं पिछले मैंने बोला last current year को छोड़ दो उससे पिछले वाला मैंने 90 days बोल दिया क्या कहीं पर नहीं यहां 60 60 लिखा है देखो 60 अगर मैंने बोल दिया है तो आप समझ जाओ 60 और 365 की बात करना हूं बताओ बताओ हाँ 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 बिल्कुल एक कोश्चन देखो कोश्चन यह आया सर यहां पर वो 35 दिन है और इस साल पूरे साल है 365 दिन तो करेंट यहर में कितने दिन होना चीए 60 तो है नहीं करेंट में तब भी नोन रेजिडेंटी हो जाएगा यह दोनों बाते यहां पर इखटा कम्प्लीट होना चाहिए क्यूंकि हम रेजिडेंशल स्टेटस इस साल का निकाल रहे हैं अगर मैं इसका रेजिडेंशल स्टे अब आ जाते हैं इसके एक्सेप्शन ना नॉन रेजिडेंट का तो यहीं कि लिए प्रॉपर टाइम देंगा इसके बाद आ जाता है एक्सेप्शन के मतलब इंडिया के लोग जो थे इंडिया के लोग उन्होंने क्या करा जोर सोर से विरोध किया हम 60 दिन आते हैं अपने family से मिलतेह हैं और फिर भार आना जाना लगा रहते एं तो यहां के भी हो जाते हैं और वहां Et,… दोनों जगा टेक्स देने पढ़ते हैं कहीं कि नहीं रहते फिर तो धोनों जगा टेक्स देखे बचाई चाया उसके पास कि फिर मुद्हियम unity अप इंडिया के अंदर आ रहे हो तो आपके उपर कुछ व्यक्ति के लिए कुछ व्यक्ति के लिए बोला कि आपके उपर सिर्फ ये रूल लगेगा ये वाला नहीं चेक करेंगे भारतिये जो भी हो आप आपके उपर सिर्फ कौन सा रूल लगेगा ये वाला लगेगा ये वाला चेक नहीं करेंगे तो ऐसे कौन-कौन से वेक्ति है तीन तरह के की वेक्ति है जिसके उपर कौन सा रूल लगने वाला है सरफ और सरफ ये वाला ये वाला नहीं लगेगा देखने कौन से तीन तरह के के लोग हैं वो यानि मैं simply बताऊ ना आपको तो exception case sir किसका exception case या अगले page पर चले चलो अगले page पर चलो नहीं इसमें थोड़ा सा है exception का मतलब होता है अपबाद जो हमने सीखा है वो सीखा तो ठीक है लेकिन इन बातों पर वो सीखी हुई बातें अपलाई नहीं होगा अभी तक सीखा है कोई वेक्ति एक condition से बचा तो हम उसके उपर अपलाई करेंगे दूसरा अगर दूसरे से बचा तब वो बच गया अभी तक ये सीखा है लेकिन exception का मतलब कोई वेक्ति जो है उसके लिए हम दूसरा देखेंगे नहीं एक से बच गया मतलब वो बच गया तो क्या-क्या बोला गया दो तरीके के कई बार person ऐसे होते हैं न नमबर वन person go outside इंडिया four कोई भी person go outside इंडिया for employment employment के लिए इंडिया से बहार employment purpose के लिए जाता है कौन इंडिया के वेक्ति अब नौकरी करने गए इंडिया से बहार इंडिया में कभी आते हो 70 दिन कभी 90 दिन कभी 80 दिन 50 दिन हर साल तो आओगे family से मिलने के लिए तो ऐसे situation में आपके उपर दूसरे वाला condition अपलाए नहीं होगा सिर्फ क्या चेक करेंगा अगर 112 दिन ज्यादा family के साथ रुक गया आप यहां पर तो भैया नहीं चलेगा फिर तो आपको टेक्स देना होगा लेकिन अगर पचास साथ दिन दो महने की छुट्टी का उन्होंने देख लो आप दो धाई मैने का तो चलेगा ठीक है ना तो यहां पर रखा गया दूसरे हाँ एरपोर्ट पर भी होता है बात ठीक है और भी जगह होते हैं अगर मैं आपको क्रिव मेंबर दिखाऊं तो है क्या क्रिव मेंबर मेरे पास क्रिव मेंबर की हम बात करें तो जो इंडियन सिप है न हैं पर इंडियन स्ट आपकी बात बिल्कुल सही है सर जो होते हैं और जो इंडियन एरम लायन किसी बी एर्लाइन में होते है उससे भी क्रिव बोला जाता है अपक runners करोगी तो हमारे क्रिव करके वर्ड रहेफिएखकाई लेकिन हम शिप की बात करेंगे इंडियन शिब कोई भी इंडियन शिपपे या नोन-्र्यसिदेंस किसी भी शिप फे दो तरीके के वक्ति ही होते हैं एक शिप को चला रहा होता है उसको क्या बोलते हैं जो शिप को चला रहा होता है उसे क्या बोलते हैं ड्राइवर उसे बोलते हैं कैप्टन और कुछ व्यक्ति ऐसे होते हैं जो सपोर्टिंग में होते हैं जैसे इंडियन एर्लाइन्स में या किसी भी एर्लाइन्स में की बात करें तो वहाँ पर देखोग भी हो जो की Indian ship पे या किसी जो non-residentship कर रहे हो तो उसके उपर भी condition कंडिशन नंबर टू नॉट अप्लाए कि कंडिशन नंबर टू नॉट अप्लाए कि कुश्चन कहना है कि अगर हम 183 और या 283 दो साल दो साल नहीं करेंट इयर का ही चेक करेंगे हाँ चार सालों में मैंने कहा 365 दिन चार सालों में अगर वो 365 से ज़्यादा रह लेता है कोई बुरा ही नहीं है उसमें वो कंप्लीट रहेगा ठीक है अभी काफी सारे कुश्चन भी देखेंगे एक बार मैं कॉंसर्प एक बार खतम कर लूँ न फिर सारे हम पॉइंट्स पे आ जाएंगे चलिए एक और पॉइंट देखते हैं थर्ड पॉइंट बोला गया इंडियन ओरीजन तीसरा एक्षेप्षन पता है कौन होता है दिखाते हैं आपको इंडियन ओरीजन यह तो देखो आपको मैं दिखा रहा था क्रूव मेंबर यह देख लो एसे होते हैं यह जो यहां पर तर्बन तो मुझे कैपटन लग रहे हैं सरदार क्या है's captain无도ima नहीं इसके साथ यह साथ एंँछ ना यह कैदी नहीं है यह क्या है QMzna करने वाले न वह क्या है QM Emperor इन की बात कर रहे हैं अगर कोई ऐसा को कर रहा है तो उसके अपर crew member के उपर एक होगा और Indian origin भी दिखा देते हैं कौन होता है sir Indian origin ये है हमारी Indian origin यानि sir Indian origin का मतलब है वो व्यक्ती ये Teaching origin है ठीक है Indian origin का मतलब है जब भारत divide नहीं हुआ था अजादी की तो बात करें अजादी का तो छोड़ो एक भारत डिवाइड हुआ था ठीक है ना 1947 में इंदिया और पाकिस्तान जिसके भारत के दो हिस्से हो गए थे तो डिवाइड हो गया था तो या तो कोई भी वेक्ती या तो खुद परसन या उसके मम्मी पापा या उसके दादा दादी ग्रेंट फादर ग्रेंट मदर या नाना नानी अगर ये इंडिया में बौन हुए हैं 1947 से पहले तो आप या आप खुद 1947 से पहले तो आप माने जाओगे इंडियन ओरीजन यानि आपका इंडिया से एक गहरा नाता है इंपल सी बात है उसे बोला गया इंडियन ओरीजन आप इंडिया ओरीजन का मतलब क्या है वहीं से निकले हुआ तो कल्पना चाबला अभी एज पता चल रही होगी कितनी है मानलो 40 साल होगा तो इसके जो दादा दादी होंगे नाना नानी होंगे क्या कल्पना चाबला कि अगर बात करें उसके दादा दादी नाना नानी अगर इंडियन क्यूंकि इंडियन ही है तो इंडिया के अंदर बॉन हुए होंगे 1947 से पुरान ही होंगे वह इसलिए इसे मैंने क्या बोला इंडियन क्याओर इसे बहुत सारे क्टर भी एडियक्स हए इंग्लेंड में क्रिकेटर हुआ करता था मों ती पर रिष या नाम से हो या आपके मम्मी पापा हूँआ आपके दादा दादी होने से पहली अगर इंडिया में पैदा हुए हैं तो आपको एक status मिलता इंडिया में special status जिसको बोला जाता है इंडियन तो سर आपके उपर भी condition number 2 not apply यह तीन व्यक्ति ऐसे हैं जिसके ऊपर condition apply तो इन तीन व्यक्ति के लिए स्रिफ कौन सा condition चेक करोगे 182 वाला सिर्फ 180 दूसरे वाला साथ और 365 वाला चेक नहीं करना यह सब ठीक ठाक चल रहा था इतनी सी बाते हैं सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था तो उस situation के अंदर देखा जाए तो इंडिया के अंदर इंडियन और रीजन है अब कुछ बच्चे कह रहे हैं रिप मेरे को पता नी कलपना चावला का क्या है कलपना चावला अच्छा पर सौरी भाई ठीक है मैं तो एक एकजामपल ले रहा था कोई मिला नहीं जो जाना पहचाना था थोड़ा यह ले लिया साइध में मेरे को विजय मालिया ले लेना चाहिए था है यह ठीक है ना ठीक है चलिए कोई बात नहीं आपको बस concept समझाना है concept मेरे इसाब से जिन बच्चों को पता होगा उससे जिन्दगी भर याद रहेगा जब ऐसा चल रहा था ने इंडियन ओरीजन आप मान लीजिए के इंडियन ओरीजन के case के अंदर मतलब मेरा कहने का मतलब बहुत simple सी बात है सर इंडियन ओरीजन का मतलब होता है अगर कोई वेक्ती या उसके दादा दादी या नानानी बौन कहां हुए हो इंडिया में कब अजादी से पहले तो उसे क्या status मिल जाएगा इंडियन ओरीजन last year government को ये बात समझे में आ गई कि भाई ऐसे तो बहुत सारा पैसा इंडिया के अंदर transfer होता है उस उने दादा दादी को transfer किया जाता है उसने बोला कि sir इस case के अंदर आपके उपर condition number सिर्फ one apply हो रहा है लेकिन एक और condition government ने इसके अंदर add on कर दिया है sir एक और condition क्या add on कर दिया number मैं इसी की बात कर रहा हूं सिर्फ third के contest में बात करूंगा मैं third के अंदर बोला कि sir आप दोनों तो ठीक है आप दोनों पर कोई कारवाई नहीं होगी इनको नहीं छोड़ा गया इनको बोला गया कि आप का Indian origin हो okay आपके उपर हम एक और condition लगाएंगे अगर आपकी इनकम not exceed 15 lakh अधर दन इंडियन इनकम फॉरें इनकम कि मतलब कहा गया कि जो इंडियन औरीजन है अगर उसकी इंकम भी साथ के साथ आपको अगर 182-182 वाला स्रिफ चेक करना है न तो उसका जो इंकम है फॉरन इंकम को छोड़ दो इंडिया की इंकम अगर 15,000,000,000 रुपए से कम कमाया जा रहा है मान लेते हैं कि कोई इंडियन सिटीजन है जो की बाहर रह रह रहा है काफी टाइम से विजय मालिया उसने करोड़ों रुपए इंडिया के अंदर इंवेस्ट कर रखा है और पता चल जाए गौर्मेंट को करोड़ों रुपए इंडिया के अंदर इंवेस्ट कर रखा तो उसके से ब्याज ब्याज सिर्फ 14-15,000,000 तो बनी सकते हैं तो अगर उसका ब्याज 15,000,000 रुपए तक रहा तब तो हम उसको छोड़ देंगे तब तो यही सिंपल सा रूल चलेगा लेकिन जैसे ही 15,000,000 से एकसीड होगा उसके लिए एक और रूल आ जाएगा इंकम कौनसी इंकम इंडिया से होने वाला इंकम फॉरन इंकम छोड़ के तो सर इसका मतलब अगर इसकी इंकम 15,000,000,000 अधर देन फॉरन इंकम मैंने कहा कि नोट एकसीड इसका एकसीड नहीं होना चाहिए तो एक कोशन रेज होता है सर कि अ बोला गया अगर इफ इंकम एकसीड फिफ्टीन लैक कौनसे वाला अधर देन फॉरन इंकम तो सर आपके उपर कंडिशन नंबर टू अपलाई हो जाएगा थे कंडिशन नंबर टू के अंदर बताएंगे जरह थोड़ा याद हो तो सर कंडिशन नंबर टू में था साथ दिन होना चाहिए और 365 दिन पिछले चार सालों मोना चाहिए, तो sir condition number two जरूर अपलाए होगा, लेकिन 60 दिन जहां पे बोला गया है न, उस 60 दिन को थोड़ा सा हम बदल देंगे, और उस 60 दिन के अंदर हम 60 days की जगह पे आपका चेक करेंगे, 120 days, आपका क्या चेक करेंगे, 60 days की जगह पे, 120 days, इसका मतलब sir, कहना है, यह 60 दिन है, इसके साथ भी कोई और rule है क्या, बिलकुल, इसके साथ एक rule बन जाता है, 120 days and 365 days in last four years, लेकिन यह सब के उपर अपलाई नहीं होता, sir, यह किस के उपर अपलाई होता है, सिर्फ और सिर्फ, Indian origin, और sir, सभी Indian origin पर अपलाई होगा, यह कुछ एक Indian origin पर, sir, सभी पर अपलाई नहीं होगा, जिसकी income exceed हो रही होगी, यह सभी Indian पर होगा, नहीं होगा, no sir, यह सरिफ उसी के income होगा, जिसकी income, whose income, exceed, 15 lakh, मैं हर बार word यूज कर रहा हूँ, exceed, इसका मतलब 15 lakh है, तो वो बच गया, और कौन सा 15 lakh, Indian income, other than foreign income, law में कहा है, other than foreign income, यह पिछले साली amendment आया था, जो changes आया था न, वो पिछले साली करा था, government, COVID के duration में, फिर से एक पर दुबारा देखते हैं, sir, income tax में, residential status में आपके दो status है, या तो आप resident होगे, या non-resident होगे, resident होने के लिए आपको 182 days इंडिया में रहोगे, जिस साल उस साल आपका status resident होगा, अगर 182 days नहीं हो तो आपका check किया जाएगा, 60 दिन और 365 दिन लगातार पिछले 4 सालों में तब आपका resident माने जाओगे, in case आप इन दोनों से बच जाते हो तो आप किस में चले जाओगे, non-resident में, लेकिन फिर कुछ exception cases है, sir, exception cases क्या है, तीन condition के अंदर आपके उपर ये वाला rule apply नहीं होगा, स्रिफ और स्रिफ ये वाला rule apply होगा, condition number 1, अगर आप crew member की तरीके से काम करते हो, condition number 2, अगर आप काम करते हो, Indian person outside India for the purpose of employment, और condition number 3, अगर आप क्या हो, Indian origin हो, लेकिन Indian origin के अंदर सरकार ने थोड़ा सा लफड़ा डाला हुआ है, अगर आपकी income 15,000,000 रुपे से जादा है, इंडिया वाली income की बात कर रहा हूँ, अगर आपकी 15,000,000 रुपे से क्या है, जादा है, ऐसे situation में आपको माना जाएगा, आपके उपर apply होगा, condition number 2 भी, लेकिन 2 होगा, with a change के साथ, वहाँ पे 60 की जगह पे क्या चेक कर लिया जा नहीं देखना उसको, अगर मान लो कोई person है, जैसे मान लेते हैं, विजय मालिया की बात कर लेते हैं, विजय मालिया जो है, वो क्या करता है, इंडिया से पैसे कमा रहा है, उसकी 13,00,000 रुपे इंकम हो रही है, और बाहर करोड़ों रुपे कमा रहा है, foreign income वो, तो उसको हम non resident के category में रखेंगे, उसके उपर सिर्फ एक ही rule apply होगा, 182 दिन वाला, कह रहे हैं, अगर किसी का sun बिल्कुल ये concept आगे आएगा, अमंदीप ये remittance का part है, सारी चीज़े हम करेंगे आगे ये, जितने बच्चे भी live हैं, जो है, फटा-फट से comment लिखिए, ताकि मैं इसके आगे और जा पाऊ, चलो एक चोटी सी point आ रहे हैं, उसको करके, फिर हम इसको conclude करेंगे, सिर्फ basic condition खतम हो जाएगा, एक point ये है, कुछ ऐसे वेक्ति भी है, कि वो पैसा तो कमा रहे हैं, और वो कहीं का resident ही नहीं हुआ, जैसे मालो पचास दिन रह गया India में, पचास दिन रह गया USA में, पचास दिन रह गया Australia में, फूरी India घूम लिया उसने, पैसे कमाएगे खूब उसने, मतलब पैसे तो कमाई रहा है अब इस तरीके से देखा जाए तो वो टेक्स के दाइरे से तो बच गया न तो इंडियन गॉर्मेंट एक और अमेंडमेंट लेके आई सेक्शन 6.1.1 के अंदर कि अगर ऐसा कोई वेक्ति है जो कहीं पे भी उससे टेक्स नहीं वसूला गया और अगर उसकी इंडियन इंकम 15 लाख रुपे से उपर हो रहा है तो ये कंडिशन जो हमने देखा इस कंडिशन को छोड़ो उससे टेक्स ले लो आप उसे इंडियन रेजिडेंट मान लो हाँ वह भी बात करेंगे अब कुछ अभी जैसे कि वह इंडिया के अंदर रह रहा है नहीं रहा है सारी बाते करेंगे एक एक करके कि नहीं नोट्स करने के लिए मैं प्रॉपर टाइम दूँगा जब तक खतम नहीं करना अभी इसके अंदर बहुत साब कोईंट्स है जो भी आपके हैं जो भी बच्चे हैं उनका हैं मैं अपना कंसेट पहले खतम कर लो मैं बोल दूँ ओके मेरी तरफ से हो गया फिर अब सर यहां पर कोशन आता है कोई व्यक्ति पागल है जो बताएगा एक सो ब्यासे दिन रह रहे हैं कोई पागल है जो बोलेगा हम साथ दिन रह रहे हैं इंडिया में इंकम टेक्स वाला इसके साथ तो हमेशा रहेगा नहीं यह तो बोल देगा मैं इस दिन मैं तो इतने दिन नहीं रहा भाई तो इंडिया के अंदर ने दो लॉज है एक सेकिट इंडिया की हम बात करें तो दो लॉज है इंडिया की हम बात करें तो दो लॉज है एक है क्रिमिनल लॉग ठीक है न? क्रिमिनल लॉग के अंदर क्या है? और एक है हमारा इंकम टेक्स का लॉग दोनों के कहानी देखो किस तरीके से होता है अब तो गवर्मेंट ने भुला है कि किसी भी व्यक्ति को आप हतकडी भी नहीं लगा सकते क्यों? उससे उसका इंसल्ट होता है अगर किसी ने मडर कर दिया है आप देखना कई बार ठीक है? अगर किसी का मडर कर दिया है या कुछ भी उसके उपर आरोप है जब तक उसके उपर तै नहीं हो जाता हाँ, तो हाथ पकड़के ले जाएंगे या रसी पहले बाहन देते थे अब रसी सायद बाहन देते हैं जो कोई जादा ही अगर है हतकड़ी नहीं लगाते हैं ऐसा क्यों कानून बनाया गया? तो जजज बाहनते हैं कि भाई इसके उपर इलजाम लगाया है जज बोलते हैं मेरी नजरों में सबसे भोला यही है इसने मडर कर दिया सबसे भोला यही है कि इसने इलजाम लगाया? पुलिस वालों ने बोला कि हमने देखा है हमारे पास कंप्लीन आए तो पुलिस वाले आपकी जिम्मेधारी बनती है प्रूफ करिए कि इसने मडर किया है आप देखते हैं जैसे मर्डर का केस होता है काफी दिन तक चलता है सिर्फ यही law है जो उस वज़े से और दूसरा कानून है income tax का income tax में judge बोलते हैं कि जिसके उपर लगाया गया है इल्जाम के उसने income tax की चोरी की है वही चोर है अगर वो बोलता है मैंने income tax की चोरी नहीं की है तो उसकी जिमेदारी अप्रूफ करें के तुमने चोरी नहीं की है तो दोनों law का देख रहे हो एक में जज सामने वाले कल्पिट को सामने वाले व्यक्ति को क्या मान रहा है innocent criminal law के according और income tax के law के according तो अब कहते हैं के सर कैसे पता चलेगा 182 डेज तो ऐसे situation में आपने अगर government को नहीं बताया कोई बात नहीं लेकिन जब आप government के पास गलती से चले गए तो government कहेगा हम तो बोल रहे हैं 180 दिन तुम प्रूफ करो कैसे नहीं तुम प्रूफ करोगे के कैसे नहीं किया है समझ मैं ही बात आपको तो यहां पे 182 अगर आप आते हूँ इंडिया और government को कानो कान खवर नहीं लगती आपके उपर कोई tax नहीं लिया जाएगा सिंपल सी बात है लेकिन अगर government को पता चल जाता है तो आप से जब पूछा जाएगा तो आपकी responsibility आप प्रूफ करें अगर आपने प्रूफ कर दिया 182 वन डेस तो फिर आपको टेक्स नहीं लिया जाएगा आप बच जाओगे अगर आपने प्रूफ नहीं कर पाए तो फिर आपको टेक्स देना ही देना पड़ेगा हर जगह पे बोला गया in India अब सबसे पहले define करना होगा सर इंडिया का मतलब क्या है ठीक है न क्या बोला गया हर जगह पे इन इंडिया आइचे कह रहे हैं कि सर गली में ऐसी बातें मत करो अप मिर्डर हुआता थो पूलिस वालोंगे इंकाउंटर कर दिया है तो मैं कौप की बात करां ओलत तो कुट तक गया है नहीं तो ऐसे बातें करो दूसरा पूछ रहा है यहां तक एक छोटा सा पॉइंट और मुझे क्लियर करने दे जो लाइव क्लास में बच्चे है मैं एक सिंपल सा पॉइंट आपको समझाना चाहता हूँ का कह रहे हैं चलिए अब पहले हम डिफाइन कर लें सर इंडिया क्या कहा गया इंकम टेक्स के अंदर इंकम टेक्स के अंदर इंडिया को भी डिफाइन किया गया कुछ बच्चे डाउट पूछ रहे हैं बस मुझे टाइम दीजिए कुछ बच्चे पूछ रहे हैं कि इंडिया नहीं कुछ बच्चे हैंड रेस कर रहे हैं सर एवरिफिंग इस क्लियर कैरी ओन टॉपिक ओके ठीक है चलिए आपके सामने लेके आते हैं यह क्या है यह भारत अब इसके अंदर इंडिया की बात करें तो यह सारा का सारा एरिया क्या है इंडिया का इसके साथ वाला यह सारा एरिया क्या है यहां पे है क्या वैसे पानी यहाँ पूरा पानी इस साइड में अलग एरिया चले जाता है इस साइड में अलग एरिया चले जाता है तो इंडिया को define करते हुए हर country का अपना जहाँ पर ये खतम हो रहा है ने line इस line को खतम होने के बाद भी कुछ area उनका अपना माना जाता है ऐसा नहीं है कि यह यहां खतम हुआ तो इसका मतलब सर यहां से कितना एरिया यहां पर माना जाता है तो जवाब है यहां पर 12 nautical mile अब पानी है पानी को किलो मिटर में नापोगे ना तो नहीं नाप सकते पानी का waves होता है ना तो waves होता है तो उसको नापने के लिए हम यूज करते हैं जैसे कि nautical mile तो यहां से 12 nautical mile 12 nautical mile तक आपका इंडिया का ही हिस्सा माना जाएगा कितने mile तक 12 nautical mile तक सर हर किसी के हिसाब से ना अलग अलग देखो GST के हिसाब से अलग होता है यहां के हिसाब से अलग है 12 nautical mile तक इंडिया का हिस्सा माना जाएगा और इंडिया का जो territory border होता है ने वो कहीं इससे जादा होता है लेकिन फिर भी बोला गया कि अगर 12 nautical mile हो मान लो कोई बैठती यहां पे बैठके तास खेल रहा है अब वो आ गया 12 nautical mile के अंदर उसे बोला जागा भाई तुम इंडिया में ही थे अब तुम्हें टेक्स देना पड़ेगा इंडिया से उपर कुछ बच्चे कहना कुछ लोग बोलते हम इंडिया में थे इन जैसे फिशर मैं होते हैं बेसिकली उनके लिए कि वो तो जातर यहीं पर होते हैं तो बोलते हम इंडिया के पार्टी नहीं तो फिर भी उनसे टेक्स लिया जाता है दूसरा एर में अगर इंडिया से उपर एर में भी हो आप अर्निंग कर रहे हो उस टाइम पे तो वो इंडियन इंकम ही मानी जाएगे कैसे एर में आप कोई भी आप मान लो पर एक्जामपल इंडिया के जो की पूरा एरिया है हमारा उस एरिया के ऊपर कोई एरोप्लेन है या कुछ ऐसा काम कर रहे हो जैसे कि एर में आपने पैसे कमाए हैं कुछ हाँ पैरशूट मान लो अगर आपने पैसे उपर कमाए है मेरी सिंपल सी बात है अगर आप देखो कई बार पता है क्या होता है जैसे इंडिया के उपर से एरोप्लेन जा रहा है वहाँ पर कोई भी अगर चाइल्ड बॉन होता है उस डूरेशन में उसे इंडियन का सिटिजन दे दी जाती है अगर यूएसे से उपर से चला गया तो उसे ग्रीन कार्ड मिल जाएगा यह रूल है सर कैसे पता चलेगा उस टाइम पे इतने सारे वीडियोज है उतने सारे क्रिव मेंबर है सभी तो विटनेस है तो यह क्या रहता है रूल है ऐसा ही इंडिया के अगर एय का अंदर वाला नतो है है साध के साथ यह भी दूसरी बात कुछ वैक्ति कहते हैं सर कुछ पर्सन का कहना है कर dudकश का हम न है आए 10 दिन यहां पे रुखे 15 दिन यहां पे रुखे 20 दिन यहां पे रुखे 30 दिन यहां पे रुखे 50 दिन यहां पे रुखे तो सर इंडिया में रुखने का मतलब है आप इंडिया के किसी भी जगह पे रुखेगे हो तो इंडिया में ही सब को जोड के 182 डेस काउंट कर ल लेंगे यह 60 दिन 35 दिन वाला क्वालिफाई कर उससे भी लेंगे हम इसके बाद बोला गया कि जब कोई इंडिया के अंदर आएगा मान लो कोई वेक्ति अचानक से 182 वन डेज हो रहा है कि वह तो बच गया लेकिन बोला गया जिस दिन इंडिया में आओगे न आप वो बोलता है कि सर मैं तो 12 बज़े आया हूं मैं एक सेकिंड पहले आया हूं चे तारिक रहेगी ग्यारा उनसट के बाद 12 एक पे साथ तारिक आ जाएगा बारा बज़े के बाद 11 उनसट पे इत्तफाकन वह इंडिया में आ गया इंडिया के टेरिट्री वाटर इंडिया के एयर में वो आ जाता है और टोटल इंडिया में बन रहे हैं 181 दिन अब गवर्मेंट चेक करेगा कि भाई जब आ रहे थे तो कहां थे तो देखा ग्यारा उनसट पे वह इंडिया में आया था सिर्फ कितने एक मिनट के लिए इं पैटर नहीं करता 24 घंटे के लिए आपके लिए वो फुलल डे इंडिया के अंदर माना जाएगा सेम ऐसे डे आफ़ णिबर दि आप इंडिया चोड़ के रहे हो इंडिया चोड़के आप बाहर जा रहे हो ऐसे सिचफूएशहन में भी माना जाएगा आप इंडिया में ही जो भले ही आपने एक मिनट पहले छोड़ दिया हो इंडिया को तो क्या याद रखना है कि 182 डेज या 60 डेज 365 डेज के लिए कंपल्सरी नहीं है कि परसन एक ही जगह पर इस्टे हो पहली बात दूसरी बात सर जरूरी नहीं है है जो रर्यवल होगा वह भी कहां काउंटिंग होगा एंडिया के अंदर डेज औहश्टियु Inhale का इंडिया के अंदर माना जाएगा कुछ्छा फैलिट सो दे हैं जो कि few hours के लिए आते हमेसा होते हैं ना पाइलेट मान लेते हैं कि आप दुबाई का देखो तो दुबाई से और इंडिया का जाएगा समझ मैं आई बात आपको तो यहां पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हां जी बताईए तो दूसरा चेक करेंगे कि दूसरा अप्लाई होगा अगर वो अगर वो क्रिव मेंबर है तो अप्लाई नहीं होगा दूसरा वो चीज रहेगे ठीक है ना इंडिया से बा आपके लगेगा एक्सेप्शन अगर आप इंडिया औरीजन हो उसके के अंदर चेक करना पड़ेगा आपके इंकम इंडिया इंकम 15 लाग से ज्यादा है तो एक सो साथ दिन के जगहाए पे एक सो बीस दिन अप्लाई करके आपका चेक कर लेंगे लेकिन कुछ वेक्ति है ज आ रही है उसे बोलेंगे तुम इंडिया में एक दिन के लिए नहीं रुखे हो कोई फरक नहीं पड़ता आप डीम टूबी डीमड का मतलब मानना पड़ेगा कि तुम इंडियन रेजिडेंट हो और तुम्हें यहां पर टेक्स देना पड़ेगा यानि सर मोटी मोटी बाते कर तो यहां पर कुछ रूल है रूल क्या है पॉइंट नमबर वन नोट नमबर वन सर नोट नमबर वन यह है नो नीड टू स्टे इन इंडिया एट वन प्लेस यानि कोई जरूरत नहीं है कि इंडिया के एक ही प्लेस पे आपको रहना है आप घूम सकते हो इंडिया में तब भी काउंट होगा डे ओफ डिपार्चर मतलब जाने का और डे ओफ अराइबल बताओ कहां काउंट होगा इंडिया में काउंट होगा ठीक है ना nautical mile में कितने kilometer होते हैं simple से बात ठीक है तो हमने अभी क्या देखा है सर अभी तक जो चेक किया ना एक individual का residential status मैं फटा-फट दो मिनट के अंदर conclude करता हूँ इसको खतम अभी class खतम नहीं होने जारी तो मैं फटा-फट से conclude करता हूँ सर किसी भी person का किसी भी individual का residential status चेक करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि at least 182 days अगर यह एक इंडिया के अंदर रह रह रहा है तो उसे resident बोलेंगे अगर 182 days से बच गया तो उसके उपर अपलाए होगा 60 days और 365 days last four year के अंदर तो उसे हम क्या बोलेंगे तुम इंडियान रेजिडेंट हो लेकिन exception तीन केसी से नंबर वन employment purpose के लिए बाहर जाओगे तब आपके उपर सिर्फ 182 वे आला अपलाए होगा क्रिव मेंबर हो तो आपके उपर कौन सा अपलाए होगा 182 वाला दूसरा इंडियन ओरीजन हो तब भी आपके उपर सिर्फ 182 वाला अपलाए होगा लेकिन अगर आप इंडियन ओरीजन हो और आपके इंडियन इंकम 15 लाक रुपे से जादा हो रही है excluding foreign income तो आपके उपर जो है अगर आप कहीं भी किसी भी कंट्री के अंदर रेजिडेंट नहीं हो पा रहे हो लेकिन इंडिया के अंदर से आपकी इंकम 15 लाक रुपे से उपर हो रहा है तो आपके लिए हम 182 डे 60 50 छोड़ो बोलेंगे तुम रेजिडेंट और लाओ टेक्स क्योंकि तुम बाहर तो ब अप्लाय होगा तब जाके उससे हम टेक्स वसूलेंगे यहां तक तो वह हो जाएगा सिर्फ रेजिडेंट अब देखेंगे के वह ओडिनरी रेजिडेंट है मतलब बिल्कुल बाइंडिया का मतलब उससे तो टेक्स देना ही देना है बच नहीं सकता एक नोन ओडिनरी से एन आर वर्ड इसमाल कर लेता हूं एन आर एन आर मतलब नौन और इसके लिए मैं आर वर्ड का इस्तेमाल करूंगा मतलब रेजिडेंट अब किस किस का क्या क्या डाउट है देख लेते हैं फटा-फट से बताइए फिर हम आगे टॉपिक पर चलेंगे कोशन है सर अगर कोई परसन कहीं बाहर का रेजिडेंट भी नहीं होता और इंडिया में 15 लाक रुपे से कम की इंकम है तो उससे इंडिया गवर्मेंट भी छोड़ देगी बोलेगी तुम बच गए 15 लाक रुपे कंप्लीट करना जरूरी है किस-किस बच्चे का डाउट बताईए वो गवर्मेंट आपको अगर पकड़ लेती है गवर्मेंट आपसे पूछताच करती है कि आप 182 डेज इंडिया में अगर वो बोल देती है इंकम टेक्स वाले आए आपके उपर इल्जाम लगा दे कि तुम 500 दिन से 500 दिन तो नहीं होते साल में आप 200 दिन से इंडिया के अंदर रह रहे हो अगर आपके उपर एक इल्जाम लगा दिया जाए और तो फिर आपको प्रूफ करना है कि आप 200 दि यहां तक क्लियर है फटा-फट से नोट कर लीजिए इसको